ग्री मंत्री अमिट साह के यहां बैठक के बाद इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुगदेव सिंग धिंटसा जी है काली दल सिंजुक्त के प्रधान सर क्या मुटि तौर पे आप लोगों में सहमती बन गई कि अब तीनों ही पार्टिया क्या अप्टेन अमनिंदर सिंग की पार्टी आपकी और बीजे कुटी तीनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे पंजाब में और क्या बात चीत थे आज हमारी आप पांचांग में उत्य मीटि अमति शाजी थे नड़ा जी थे और जो पिंजाब के बरवारी हैं यह शिकावद साथ भी थे मैं और क्यापन साथ हुआ है मारे भी यह समझाता हुए कि कठे लड़ेंगे तर करेंगे लेकर स्वीट काउंट के लड़ेगा वो कहने जीतने बारा है विनिंग वो रखेंगे विनविलेटी क्राइटेरिया और उसमें चे मेंबरी कमेटी बनेंगे दो-दो मेंबर तीनव पार्टी तो होगी और वो बैसके फैसला करेंगे कि कौन से कंसिक्यूसिंट में कौन जीतने पंजाब सरकार ने लगातार मुश्कलां दा समना करहे गना किसाना दिवी बाफड पहला सरकार दे वलों गन्ने दिया कींता नू 310 तो 360 प्रेर पती कोईंटल कीता गिया दिवदायां गया कींता दे भाद जो तो प्राइविट मिला ने वादा देन तो हत खड़े कर देते ता ऐसे पी दिवदाय के पजार रुपे विच्चों 35 रुपए सरकार ने खुद देन दी परवान की दिती है इती नहीं ए रकम सिद्धी किसाना दे खातियां दे वेच अदा कीती जारी है गन्ना उत्पादक किसाना तो लेके शुगर मिला तकली पंजाब सरकार लगातार पेतर कदम चुकर ही है पंजाब सरकार लोकांदी सरकार स्थाइज नहीं कर सकेंगे तो फ्र हम तीनों बैठ दाएंगे यह भी तै हुए है कि तीनों ही पार्टी का जौाइंट मैनिफेस्टो होगा मैनिफेस्टो पहले तो यह है कि तीनैंट बैठ के बनाएंगे क्योंकि बहुत मसलें ऐसे है छिकौं के मसले हैं आपने भी अकाली दल से अलग होके अपनी पार्टी बनाई गए आज के हालात में आपकी क्लिम करते हैं कितनी सीटों पर आप लोग चुनाव लगना चाहते हैं कितनी जीच सकते हैं वह बैठे हम साड़े बैठे कर विट आप लोग 350 पहते सीटों पे चाहते हैं और क्याप्टेन अमनिंदर सिंग कितनी सीटों पे लर्णा चाहते हैं उन्होंने बचा नहीं हो तो कमेड़ी में बैठेंगे उस वर्ती बताएंगे अब हमने भी कुछ नहीं कहा, तो वैसी मैं कहे हूँ कि हमारी पार्टी ज देंगे ने दो जो नाम देने हैं वो कब तक देंगे और अबली बैठाश कल तक देंगे और वो जल्दी मीटीगे एक-डो जिन पेएक देंगे एक सवाल सर दिन साथ आप की अभी अभी प्रधानमंतरी ने करसी कानून वापिस किला है, पंजाब एक अगरिकल्चर प्रधान स्टेट है, सबसे जादा लोग बॉर्डर पे दिल्ली की सिवाओं पे पंजाब और हर्याना के ही बैठे थे, पंजाब में चुना होना है, ऐसे में एक बड़ा रिस्क फैक्टर नहीं लिया अपने बीजेपी की साथ जाने है? नहीं, मैंने जितनी हमने मदद की, हमारी डूटी थी, सबसे पहले मैं चिठी लिखी प्राम को दानमातरी जी को, कि यह आउडिनास जब हो गए थे, कि यह आउडिनास किसानों के खिलाब मैं इसको बाप्स किया, उसके बाद जो किसानों ने कहा वैसी हमने, मुझे मिला भावार्ड वह बापस किया, रदंबुशन, ने किरा यह न बापस हो गए, तो हमने देखना कौन सी पार्टी हमारे पुझाब के लिए सिखों के लिए, कौन सी कर सकती है, उसमें से वही आउडिकाए के BJP कह सकती Karma है, ब्गए को बजएक की होगा split, ट? इस लिए किसी के सा अभी जो पंजाब में स्थिति है अब ये तीनों पार्टियां एक साथ आ गई है क्या आपको लगता है कि आमाधी पार्टी कॉंग्रेस शिरुमनिय काली तल और अब ये एलाइस क्या इस्थिति रहेगी आने वाले चिनाव में कि आपको लगता है कि ये जो आंदोलन हुआ एक साल तक चला इसका कोई असर दिखेगा या क्रिसी कानून वापिस लेने के साथ अब ये खत्म हो गया और पंजाब की जनता एक बार फिर इस बीजेपी लेड एलाइंस क्योंकि सबसे वड़ी पार्टी बीजेपी बीजेपी की है उस पर विश्वास करेंगी विश्वास तो यह तो बटी बिताएगा लोगों विजाब के लोग क्या चाहते हैं लेकिन किसानों का जब जलेया भी किसानों कि कितनी जैसे बंदी हैं जो कहती है हमने एलेक्शन नहीं लड़नी और हमारे जो हमारा गट चोड़ा उनके किसानों ने भी अपनी पार्टी बना ली उसका कितना असर होगा आपको लगते है कि रूडल बेस जो पार्टी है उसमें भी यह यह कुछ जतेबंदी है जो उनकी बात नहीं मान लगते हैं लेक्शन मतल हो तो वक्त बताएगा क्या करते हैं एक आखरी सवाल चंडीगड का आजस्थानिय चुनाव का रिजल्ट आया है एक हंग दिखा है उसमें जिसमें आम आद्वी पार्टी सबसे ज्यादा सीटों पे है बीजेपी उसके वाद कॉंग्रेस फिर एक जीप पे अकाली दल आपको लगता है कि जितनी जितने प्लेयर्स इस वार पंजाब के विधा सरकार ना मने सीलिए हम तीनों कठे हुए एक पार्टी की सरकार मोजकल बने कि कोई निकवन सकती तो इसलिए हम अकठे हुए तो आप तो ऐलाइंस में है मतलब ये भी दिख रहा है आपको कि ना बीजेपी ये एलाइंस ना कॉंग्रेस ना अमाधि पार्टी ना काली कोई अपने पूते सरकार नहीं बना पाए ये तुम्हें गरांटी करता है तो कोई निका कहना है कि कोई भी एक पार्टी पंजाब में विधान सभा चुनाओं के बाद सरकार बनानी की स्थिति में नहीं हो कैमरा में नाकास के साथ अजे जाद द्यानिक समय सकती है रोहानियते क समतकारी इल्म मेरे कोल है मेरे कीते नू कोई काट नहीं सकदा काला इल्म करना आते तोड़ना हर इक देवास दी गाल नहीं परिशानी जिमें लब मैरेज पतिपतनी च चगड़ा सौत अंदुश्मंत चुटकारा तलाग केस बुरे सपने विधेश जात्रा बुरी संगज जर नशा चुड़ाना विमारी चे दवा ना लगना वशीकरानिक सचाई है वशीकरान करवाओ मन चाहा प्यार पाओ की तो हड़ी किसमें च लोटरी दा योग है जा नहीं सचाई जानो लोटरी नंबर पाओ पामिछे सो निंजा होवे जा लोटो मैक्स गयारा केंटेज कर करवाओ हर परिशानी दा हाल कर बैठे अश्टाम पेपर ते लिखे लवो कमदी गरेंटी जा कहने तो बार है तुरत संपर करो तो हड़ी हर गल गुपत रखी जावेगी अलीशा बेगम वर्ड फेमस बाबा सलीम खान इकी बार गोल्ड मेड लिस्ट सार्य थामातों निराशते मायूस होनवाले एक बार फोन जरूर करो जिवे चाओगे ओमे होएगा तेनु मणोना होडे कॉल करो बाबा सलीम खान अठावे एक सो नानमे संती चार सो स्तार्ट